Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty फिफ्टी और bank nifty में क्या कुछ लेवल्स हमें आगे चल के देखने को मिल सकते हैं। एंड इसके अलावा दोस्तों हम बात करने वाले हैं कुछ intraday एंड swing stocks जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है। तो बने रहिए इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं nifty फिफ्टी की। आज आपने देखा होगा कि सीधा क्या हुआ, गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद दोस्तों इसमें प्रॉफिट बुकिंग आई। जैसे ही इस सपोर्ट के आसपास आती है एक ज़बरदस्त यहाँ पे बाइंग हैपनिंग हमें देखने को मिलती है। लेकिन क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे ये अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाती है और उसके बाद सडन फॉल हमें देखने को मिलता है। अब इसने क्या किया दोस्तों, बिल्कुल अपने डे लो के आसपास इसने जो क्लोजिंग दी है। कल के दिन हमें देखना होगा अगर ये वाले लेवल ब्रेक होते हैं तो फिर से हमें यहाँ पे जो एक गिरावट देखने को मिल सकती है। सिमिलर अगर मैं बात करूँ nifty बैंक की तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद क्या हुआ, इसने अपने आप को ऊपर के लेवल पे सस्टेन किया और यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के जैसे यहाँ पे निकला तो हमने एक दोस्तों ट्रेड लिया था, बहुत ही ज़बरदस्त मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने को मिला। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल भी ये सस्टेन अपने आप को नहीं कर पाई, एकदम सडन फॉल आया। जैसे ही ये वाली कैंडल बनी तो दोस्तों उसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे एक पुट बाय किया था और इस कैंडल में एक ज़बरदस्त प्रॉफिट यहाँ पे मैंने बनाया है। उसके बाद आप देख सकते हैं डे लो के आसपास इसने जो क्लोजिंग दी है। अब कल के दिन हम देख सकते हैं दोस्तों कि क्या कुछ मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है, उस पर हम एक बार नज़र बना लेते हैं। ये आप देख सकते हैं मैंने अपने सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंस इस तरीके से ड्रॉ की हुए हैं। तो ये वाला जो सपोर्ट है इस पे आप नज़र बना के रख सकते हैं। अगर कल के दिन ये जो है यहाँ पे ब्रेक हो जाता है या गैप डाउन आपको खुलने को मिल जाता है तो आपको सीधे सीधे ये वाले लेवल दिखाई पड़ सकते हैं फिफ्टी वन थाउजेंड के। और अगर ये भी सस्टेन नहीं कर पाए तो फिर आपको सीधे सीधे फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड तक के लेवल्स इजीली दिखाई पड़ सकते हैं। एंड अगर मान के चलो सीधा गैप अप ओपन होता है और फिर इस वाले लेवल को यहाँ पे अगर निकाल देता है तो फिर से आपको जो तेज़ी आएगी वो एटलीस्ट आपको इस लेवल तक आते हुए दिखाई पड़ सकती है। तो इसमें भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे stock जिनमें हमने अभी रिसेंटली स्टडी कराए थे और बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे बना के दिया हुआ है। आप देख सकते हैं एडवांस एंजाइम, मैंने इस लेवल के आसपास स्टडी कराया था तीन सौ पिचहत्तर के आसपास, और आज आप देख सकते हैं इसने क्या ज़बरदस्त यहाँ पे रिटर्न बना के दिया हुआ है। फोर हंड्रेड थर्टी सेवन का इसने जो है हाई लगाया हुआ है। अगर हम इस रिटर्न को काउंट करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं दो दिन में सिर्फ इसने कितना रिटर्न दिया है, करीब सत्रह परसेंट का रिटर्न यहाँ पे बना के दिया हुआ है। I hope आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। अब आगे क्या कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है, हो सकता है ये जो stock है यहाँ पे अपने आप को सपोर्ट ले, उसके बाद बाउंस बैक करेगा और बाउंस बैक करने के बाद जैसे इस लेवल को निकाल देगा तो फिर से एक ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट stock मैंने आपको स्टडी कराया था के एन आर कंस्ट्रक्शन, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मोमेंटम यहाँ पे ऑलरेडी बना के दे चुका है और आगे भी जो मोमेंटम है वो कंटिन्यू हमें देखने को मिल सकता है।
नेक्स्ट stock आपको याद होगा लक्स इंडस्ट्री, जुलाई के बिल्कुल स्टार्टिंग में मैंने आपको स्टडी कराया था और अभी तक इसने जो है 33% के आसपास का रिटर्न बना के दिया हुआ है। नेक्स्ट stock लेबर टिश्यू, जून के स्टार्टिंग में मैंने आपको स्टडी कराया था, अभी दो महीने हो चुके हैं और दो महीने में करीब इसने जो है 58% का रिटर्न यहाँ पे बना के दिया हुआ है। तो आई होप आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट stock आपको रिसेंटली मैंने स्टडी कराया था इगाशी मोटर्स, आप देख सकते हैं करीब 10% के आसपास का मोमेंटम ये ऑलरेडी बना के दे चुका है। अब हम देख लेते हैं दोस्तों कुछ और नए बेहतरीन stock जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहला stock जिस पे हम नज़र रख सकते हैं ग्रीन पैनल। इसको आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा चार्ट पैटर्न बना हुआ है। इसको क्या बोलते हैं, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बना हुआ है और जैसे ही इसका हमें क्या मिलेगा, ब्रेकआउट हमें मिलेगा, तो बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो इस पे आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। नेक्स्ट stock जिस पे हम नज़र रख सकते हैं रेलटेल कॉर्प। आप इसको देख सकते हैं दोस्तों, इसने जो हाई लगाया था करीब 620 का हाई लगाया था, उसके बाद इसने जो है यहाँ पे करेक्शन की है। अभी ये क्या कर रहा है, अपने सपोर्ट के आसपास आने के बाद बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। इस तरीके से ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ की है। अगर इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिल जाता है तो एक अच्छी खासी यहाँ पे हमें तेज़ी दोबारा से देखने को मिल सकती है। तो इस पर भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं, इसको अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट stock दोस्तों आपको याद होगा आई ई एक्स, मैंने इस लेवल के आसपास स्टडी कराया था, इसने अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे बना के दिया हुआ है और उसके बाद क्या किया है इसने रिटेस्ट किया और फिर से निकलने की कोशिश कर रहा है। अगर इस हाई को ये निकालेगा तो एक छोटा सा टारगेट हमें यहाँ तक और उसके बाद इसको सस्टेन करने के बाद एक बड़े टारगेट फिर से ओपन हो जाएंगे। तो इसको भी आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। Last but not the least RITES, ये आपको याद होगा मैंने अभी कुछ दिन पहले आपको स्टडी कराया था कि ये क्या कर रहा है, एक ही जोन में ये काफ़ी दिन से ट्रेड करा रहा है। ये इसको हम बोल सकते हैं डरस बॉक्स बोल सकते हैं इसको दोस्तों हम। जो ब्रेकआउट है वो यहाँ पे होते हुए हमें दिखाई दे रहा है। अगर ये ब्रेकआउट सस्टेन हो जाता है तो यहाँ पे एक बड़ी तेज़ी हमें दिखाई पड़ सकती है। तो इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड सभी दोस्तों में शेयर करें ताकि सबको यहाँ पे सीखने को मिले। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।